ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल इंस्पिरेशन ऑफ Prerna में।
दोस्तों, ज्येष्ठ मास की अमावस्या को वट सावित्री व्रत उत्तर और पूर्व के बहुत सारे राज्यों में मनाया जाता है। कई सारी जगह पर यह व्रत पूर्णिमा तिथि वाले दिन भी किया जाता है। दोस्तों, यह व्रत सुहागिन स्त्रियां अपने पति के लंबी उम्र के लिए रखती हैं। ऐसी मान्यता है कि बरगद के पेड़ में अमावस्या वाले दिन ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों का ही वास होता है। तो इस दिन बरगद के पेड़ की पूजा करने से न केवल पति की उम्र लंबी होती है, बल्कि उनकी तरक्की भी होती है, आपके संतान की तरक्की होती है और आपके पूरे घर का भला ही भला होता है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कुछ नियम जिनका पालन आपको वट सावित्री व्रत वाले दिन, पूजा वाले दिन ज़रूर करना चाहिए, जिसको करने से आपको व्रत का पूर्ण फल मिलता है। चाहे आप ये व्रत पहले से करती चली आ रही हैं या आपने इस बार पहली बार ये व्रत रखा है या रखने जा रही हैं, फिर भी आपको इन नियमों का पालन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इन नियमों का पालन करने से ही आपको व्रत का पूर्ण फल मिलता है। ऐसी मान्यता है, शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि वट सावित्री पूजा जिस दिन आपको करनी है उस दिन के पहले, एक दिन पहले भी आपको सात्विक भोजन ही करना चाहिए। जैसे कि नहा खा का नियम होता है, उसका पालन आपको करना चाहिए। उस दिन मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो पूजा के एक दिन पहले से शुद्धता का ध्यान ज़रूर रखें। दूसरा नियम जो कि बहुत ही ज़रूरी है वह ये है कि जब भी आप कोई इस तरह की सुहाग वाली पूजा करने जाएं तो आपको श्रृंगार का पूरा ध्यान ज़रूर रखना चाहिए। सोलह श्रृंगार करके ही इस तरह की पूजा करनी चाहिए, जिससे कि आपको व्रत का पूर्ण फल मिलता है और आपके सुहाग में वृद्धि होती है, यानी कि आपके पति की उम्र लंबी होती है। कई बार समय के अभाव में हम तैयार नहीं हो पाते, लेकिन फिर भी जब भी आप इस तरह की पूजा करें, तीज का व्रत रखें, करवा चौथ का व्रत रखें, वट सावित्री पूजा करें, इस तरह की कोई भी पूजा जो कि हम अपने पति के लिए विशेष करके करते हैं, उसमें पूरा सोलह श्रृंगार ज़रूर करना चाहिए। और जो शादी का दुपट्टा होता है या चुनरी होती है उसे ज़रूर ओढ़ लेना चाहिए। दोस्तों, तीसरा नियम है कि जब आप वट सावित्री पूजा वाले दिन सुबह उठें तो आपको नहा धोकर सबसे पहले व्रत का संकल्प लेना है और उसके बाद सूर्य देव की पूजा जरूर करनी है। तांबे के पात्र में जल ले लें, कुछ लाल फूल ले लें, उसमें रोली डाल दें और सूर्य भगवान को पूर्व दिशा की तरफ मुंह करके जल जरूर दें। सूर्य भगवान आपके समस्त परिवार को, आपके पति को निरोगी होने का आशीर्वाद देते हैं और उनकी उम्र लंबी होती है और उन्हें यश और कीर्ति भी मिलती है। दोस्तों, अगला नियम यह है कि आपको वट सावित्री पूजा में जब आप पूजा करने जाएं तो आपको भीगे हुए काले चने ज़रूर लेके जाना है।
अगर आपने कथा सुनी होगी तो उसमें जब यमराज ने सावित्री को सत्यवान के प्राण वापस करे थे तो वो चने के रूप में करे थे और सावित्री ने जब वह काला चना सत्यवान जी के मुंह में रखा तो वो पुनर्जीवित हो गए थे। इसलिए काले चने का बहुत बड़ा विधान है। काला चना आपको वट सावित्री व्रत पे ज़रूर ज़रूर चढ़ाना है, इसलिए एक दिन पहले से ही काला चना ज़रूर भिगोकर रख दें। दोस्तों, अगला नियम यह है कि शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि माता सावित्री जब यमराज से अपने पति के प्राण लेने वापस गई थी तो वो सत्यवान के शरीर को वहीं बरगद के पेड़ के नीचे छोड़कर चली गई थी और उन्होंने बरगद के पेड़ से प्रार्थना करी थी कि आप इस शरीर का ध्यान रखिएगा। और जब वो प्राण लेकर वापस आई तो उन्होंने बरगद के पेड़ की परिक्रमा की थी और उनका आभार प्रकट किया था। इसलिए इस दिन बरगद के पेड़ की परिक्रमा करने का बहुत बड़ा महत्व माना गया है। अब परिक्रमा कितनी करी जाए ये आपके घर में जो भी नियम फॉलो करे जाते हैं उस पर डिपेंड करता है। जैसे कहीं पर पाँच, कहीं आठ, कहीं बारह, तो कहीं एक सौ आठ फेरे लगाए जाते हैं। तो आपके घर में जितने भी परिक्रमा की जाती है आप उस हिसाब से बरगद के पेड़ की परिक्रमा ज़रूर करें। दोस्तों, अगला नियम यह है कि वट वृक्ष की पूजा में आपको पंखे का इस्तेमाल अवश्य करना है, यानी कि एक बांस का पंखा आपको वट वृक्ष के नीचे जरूर लेके जाना है। उससे आपको सबसे पहले वट वृक्ष को हवा करनी है, सावित्री, सत्यवान, यमराज को हवा करनी है और उसके बाद जब आप उस पंखे को वापस अपने घर लेकर आएंगी और अपने पति को हवा करेंगी तभी उनके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि आती है। बांस के पंखे को एक बहुत ही ज़रूरी सामान बताया गया है जो कि आपको वट सावित्री पूजा में ज़रूर ज़रूर चढ़ाना होता है। इसके बाद दोस्तों वट सावित्री पूजा में एक जो बहुत ज़रूरी चीज़ है वो है कच्चा सूत। जी हाँ, जब आप फेरी लगा रहे होते हैं या परिक्रमा लगा रहे होते हैं तो आपको कच्चा सूत बरगद के पेड़ पे लपेटते हुए ही फेरी लगाना है और उसके बाद जितने भी आप फेरे डालें उसके बाद जो कच्चा सूत बच जाए उसे वहीं पर खोस देना है, उसे वापस अपने घर नहीं ले आना है। कोई भी धागा या कलाई नारा लेके फेरी ना लगाएं। कच्चा सूत बहुत ही आसानी से पूजा की दुकान पर मिल जाता है, लाल रंग का, सफ़ेद रंग का, पीले रंग का। तो आपके परिवार में जो भी रंग लिया जाता हो उस हिसाब से आप उस रंग का कच्चा सूत ले लें। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि वट सावित्री पूजा वाले दिन अपने घर से बनाए हुए भोग का ही भोग ले जाकर आपको वट सावित्री के पेड़ के नीचे, वट वृक्ष के नीचे सावित्री को, सत्यवान को, यमराज को और वट वृक्ष को लगाना चाहिए। तो बहुत सारे जगह पर आटा से हलवा बनाया जाता है, आटा की छोटी छोटी पूड़ियाँ बनाई जाती हैं, गोलियाँ बनाई जाती हैं। कई जगह पर हलवा पूड़ी बनाया जाता है, बिहार में ठेकुआ बनाया जाता है और जिनसे कुछ भी नहीं हो पाता है वो मिठाई खरीद कर चढ़ा देते हैं। तो जैसा आपके घर में नियम है वही उसी नियम से आपको काम करना है। पर आपको इस बात की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए कि आप अपने घर से कुछ शुद्धता से बनाकर ले जाएं और ले जाकर बरगद के पेड़ के नीचे चढ़ाएं। दोस्तों, कई सारे प्रांत में चावल को पीसकर और उसके बाद उसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाकर और बरगद के पेड़ के ऊपर उससे हाथ से छापे लगाए जाते हैं। ये छापे ये छापे शुभता का प्रतीक होते हैं। ऐसा करने से आपकी ज़िंदगी में सुख, शांति, समृद्धि का वास होता है। तो ये कई सारे प्रांतों में होता है और कई सारे प्रांतों में नहीं भी होता है या थोड़ा बहुत बदलाव करके कई कई प्रांत में होता है। तो जैसा आपके घर में होता है आप वैसा कर सकते हैं। अगर आपके घर में ऐसा छापे लगाने का नियम नहीं है तो भी आप इस नियम को शुरू कर सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर में शुभता आती है। दोस्तों, दसवां और आखिरी नियम है वो जो है व्रत खोलने पर है। तो व्रत कब खोला जाता है ये हर एक प्रांत में अलग-अलग होता है। जैसे यूपी में वहीं बरगद के पेड़ के नीचे ही चने को खाकर व्रत खोला जाता है, कहीं पर घर आकर प्रसाद खाकर खोला जाता है, कहीं शाम तक का व्रत होता है और कहीं-कहीं अगले दिन तक का व्रत होता है। तो आपके प्रांत में, आपके घर में जैसा भी नियम चलता हो आप उस हिसाब से व्रत का पालन करें। पर व्रत का पालन करते हुए आपको प्रसाद ग्रहण करना चाहिए, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि बरगद के पेड़ का, सत्यवान का, सावित्री का और यमराज की पूजा करने के बाद जो प्रसाद होता है उस प्रसाद को ग्रहण करने से आपके पति की उम्र लंबी होती है। तो दोस्तों, ये हैं वो दस बहुत ही ज़रूरी नियम जिनका पालन आपको वट सावित्री व्रत में ज़रूर करना चाहिए, जिनको करने से आपका व्रत पूर्ण माना जाता है और आपके समस्त परिवार की उम्र तो लंबी होती ही है, साथ साथ आरोग्य का भी आपको वरदान मिलता है, आपके घर में लोग बीमार नहीं पड़ते हैं। धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद। राधे राधे।